हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जो हमारे 12 शेड्यूल हैं, ओके, कॉन्स्टिट्यूशंस में, उन 12 शेड्यूल को एक ट्रिक के साथ कैसे याद किया जाए, उन 12 शेड्यूल को ट्रिक के साथ कैसे याद किया जाए, वो आज हम ट्रिक्स में पूरा देखेंगे, ठीक है। और ओरिजिनली कितने थे, 12 हुए हैं, कौन-कौन से ऐड हुए, वो सारा हम इस वीडियो में ट्रिक के साथ याद करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद एक और इन्फॉर्मेशन की है, डिलिजेंस क्रैक एग्जाम आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हैं, जहां पर आपके सारी video LAXMIKANTH, the Hindu newspaper, NCERT geography की सारी चीज़ें कवर अप की जा रही हैं। वहां पर आप ये सारी वीडियो देख सकते हैं। इस चैनल को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी जैसे कि शेड्यूल है तो पहले एक बार हम देख लेते हैं, फिर ट्रिक के साथ याद करेंगे। पहले एक बार ऐसे ही इसको नॉर्मली देखते हैं क्या है। पहला शेड्यूल है, पहले शेड्यूल में क्या कहा गया है, name of the states and their territorial jurisdictions. States और उनका जो जुरिस्डिक्शन है टेरिटोरियल, यूपी का जुरिस्डिक्शन कहाँ पर है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर की गई हैं। यूनियन टेरिटरीज के बारे में भी यहाँ पर चर्चा की गई है पहले शेड्यूल में। दूसरे शेड्यूल में क्या है, दूसरे शेड्यूल में आपके मॉन्यूमेंट्स, अलाउंसेस और प्रिविलेजेस के बारे में बात की गई है। किस किस के बारे में बात की गई ये भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप देखें, ये आपका यूनियन हो गया, ये आपका स्टेट हो गया, तो प्रेसिडेंट तो फिर गवर्नर भी होगा, स्पीकर डिप्टी स्पीकर हो गया, तो यहाँ पर भी आपका स्पीकर डिप्टी स्पीकर होगा, chairman deputy chairman, chairman deputy chairman हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या होगा आपका, या फिर आप जजेस of the supreme court, जजेस ऑफ द हाई कोर्ट और सैक के बारे में यहाँ पे कैग की रिपोर्ट जो आती है ना, कॉम्प्ट्रोलर और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में है। तो 9 लोगों को ये नाम आपको याद रखना है कि किस किस के अलाउंसेस, किस किस के मॉन्यूमेंट्स और प्रिविलेजेस की इसमें बात की गई है, किस किस की की गई होगी जिनको आपको इंडिपेंडेंट रखना है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट हो गया, गवर्नर हो गया, फिर स्पीकर डिप्टी स्पीकर हो गया आपका दोनों जगह, चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन हो गया, सुप्रीम कोर्ट का जज, हाई कोर्ट का जज हो गया आपके, और कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के बारे में यहाँ पर लिखा गया है। थर्ड शेड्यूल में ऑथ एंड अफर्मेशन की बात की गई है, वो किस किस की की गई है। अब ये देखो आप कैसे करोगे इसको याद करने की ट्रिक ऐसे याद नॉर्मली याद रख सकते हो कि आप देखो कैंडिडेट कोई है वो पार्लियामेंट के इलेक्शन के लिए खड़ा हो रहा है तो वहां पर उसको शपथ लेनी होगी, ठीक है, पहला। अब वो जब मेंबर बन गया, अगर वो जीत गया तो मेंबर्स बनेगा तो आपको शपथ लेनी पड़ेगी। अब उन मेंबरों में से, से लेजिस्लेटिव के मेंबर्स में से एग्जीक्यूटिव हो जाता है, वो यूनियन मिनिस्टर्स बनेंगे आपके, तो वहां पे भी आपको शपथ लेनी होगी। तो ये तीन याद रखिएगा, इसी तीन को स्टेट के रूप में भी आप डाल देना। मेंबर्स जो स्टेट लेजिस्लेचर के लिए खड़ा हो रहा है, फिर एक बार वो स्टेट लेजिस्लेचर का मेंबर बन गया तो उसके लिए शपथ लेगा, फिर जब स्टेट मिनिस्टर बनेगा तो शपथ लेगा। तीन, फिर जजेस of the supreme court, जजेस ऑफ द हाई कोर्ट और comptroller and auditor general of India. तो ये नौ याद रखिएगा, ठीक है। फिर फोर्थ शेड्यूल में क्या कहा गया है कि राज्यसभा को यहाँ पर कितनी सीट्स यहाँ पर दी जाएंगी, वो फोर्थ शेड्यूल में बात की गई है, और इसके साथ ही साथ यहाँ पर आर्टिकल्स भी लिखे हुए हैं।
फिफ्थ शेड्यूल में शेड्यूल्ड एरिया और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में, उनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में यहाँ पर बात की गई है। और सिक्स शेड्यूल में क्या है, वो एरिया जो फिफ्थ शेड्यूल में कवर अप नहीं है, ट्राइबल एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, जो कि आपको ये नाम भी आपको याद रखने कि वो नाम कौन से हैं, तो याद रखिएगा आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, तो याद रखिएगा ये आपका मेघालय है, ठीक है, त्रिपुरा है हो गया आपका, मिजोरम हो गया, ठीक है, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ओके, तो याद रखिएगा। फिर मणिपुर, नागालैंड, मणिपुर, यहाँ आपका आसाम, या आपका अरुणाचल प्रदेश। तो याद रखिएगा, इसको मैप के थ्रू याद रखिएगा कि इसमें आपने क्या क्या कवर किया है। मेघालय, आसाम कवर अप किए हैं आपके, त्रिपुरा और मिजोरम को यहाँ पर कवर अप किया गया है। सेवन शेड्यूल आपका फेडरल है कि जिसमें आपके जो डिवीजन है, पावर्स जो डिवाइड किए हैं यूनियन और स्टेट के बीच में जो पावर्स है ना, state list, union list, concurrent list, वो सारी आपके सेवन शेड्यूल में देखने को मिलेंगी। एट शेड्यूल में आपको ऑफिशियल लैंग्वेज है। अब वो 22 लैंग्वेज आपको कैसे याद होंगी, जो मेरी एक नेक्स्ट वीडियो है उसमें आप देखेंगे अगली वीडियो में आप कि एट्थ शेड्यूल की पूरी यहाँ पर ट्रिक आपको देखने को मिलेगी, फिर आपको कभी याद नहीं करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद नाइन्थ शेड्यूल है। नाइन्थ शेड्यूल को बेसिकली इसमें क्या किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा, इसमें कहा गया था कि कोई भी एक्ट अगर नाइन्थ शेड्यूल में आपका डाल दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, पार्लियामेंट के द्वारा, तो बेसिकली उसको फिर वो जुडिशियल रिव्यू से बच जाएगा, जुडिशियल रिव्यू में नहीं आएगा। लेकिन 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने ये क्लियर कर दिया कि कोई भी लॉ, ओके, जो आफ्टर ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 1973 जब बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ Constitution आपका दिया गया था, उसके बाद कोई भी लॉ आपका जुडिशियल रिव्यू से नहीं बचेगा। टेंथ शेड्यूल में आप देखेंगे तो डेफिकेशन के ऊपर है आपका। इलेवेंथ शेड्यूल आपका पंचायत के ऊपर है जो seventy third constitution amendment act 1992 से जुड़ा। ट्वेल्थ शेड्यूल आपका म्युनिसिपैलिटी के ऊपर है जो seventy fourth constitution amendment act 1992 से जुड़ा। अब इसकी ट्रिक क्या है, ट्रिक वही आपकी याद कर सकते हैं आप ट्रिक में, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, सिर्फ एक सेंटेंस के साथ आप ये पूरी याद कर सकते हैं। ठीक है, अब ये पुरानी ट्रिक है भाई, ठीक है ना, बट इसको याद कर सकते हैं, tears of old PM. Tears में क्या आ जाएगा, टी में क्या आएगा, टेरिटरी, तो याद रखिएगा स्टेट और यूनियन टेरिटरीज की बात की गई है। अब ई में देखो आप क्या है, ई में आपका इमोल्यूमेंट्स की बात की गई है, इमोल्यूमेंट्स हो गया आपका, याद रखिए अलाउंसेस और प्रिविलेजेस किस किस की है वो मैं आपको बता चुका हूँ, तो वो आपको याद रखना है। ए में क्या है, ए में बेसिकली आपका अफर्मेशन, ओथ एंड अफर्मेशन की बात की गई है। आर में राज्यसभा के बारे में बात की गई है सीट्स की, ये शेड्यूल्ड एरिया, ट्राइबल एरिया की बात की गई है, ये अदर एरियाज की बात की गई है जो आपके आसाम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में कवर अप किए गए हैं। तो पांच ये हो गए, छः सात में क्या है फेडरल, तो आपकी सेवन शेड्यूल में लिस्ट के बारे में बात की गई, यूनियन और स्टेट के बीच में जो डिवाइड की गई है आपकी।
ओके, छः सात हो गए। आठ में क्या किया गया है? आठ में बेसिकली आपके यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पे आठ में जो शेड्यूल है ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में यहाँ पर बात की गई। नाइन्थ शेड्यूल में लॉ की बात की गई थी, बहुत सारे लॉ जो नाइन्थ शेड्यूल में होंगे वो जुडिशियल रिव्यू के कवर नहीं होंगे, पर गवर्नमेंट ने नाइनटीन दो हज़ार सात में सुप्रीम कोर्ट ने ये क्लियर कर दिया यहाँ पर। आफ्टर दैट आप देखेंगे यहाँ पर दसवां शेड्यूल जो है वो एंटी डेफिकेशन लॉ के बारे में बात करता है। ग्यारहवां शेड्यूल आपका पंचायत के बारे में बात करता है और जो बारहवां शेड्यूल है वो आपकी म्यूनसिपालिटी के बारे में बात करता है। तो वो याद रखने के बाद जो कुछ अहम पॉइंट्स हैं जैसे कि एमोल्यूमेंट्स, अलाउंस और प्रिविलेजेस किस किस के हैं, ओथ एंड अफर्मेशन किस किस के हैं, ये पॉइंट्स भी याद रखिएगा। अगली वीडियो में हम बात करेंगे आठवें शेड्यूल में कौन कौन सी लैंग्वेजेस को यहाँ पर कवर अप किया गया है। अगर गाइस वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को, and thank you so much.